हेलो my YouTube family, कैसे हैं आप? Gangakitchenrecipe में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे टेस्टी, आसान और बिना पनीर के पनीर वाली सब्जी। अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना साथ साथ। तो चलिए शुरू कर लेते हैं टेस्टी सी सब्जी। इसको हम बनाएंगे घिया से। हाँ जी, आप सब सही समझ रहे हैं, आज मैं घिया का पनीर बना रही हूँ। बहुत ही टेस्टी बनता है। ये मैंने घिया ली है, कच्ची है, मैंने काट कर देख लिया था इसे। अगर आपके बीज पके हुए हैं घिया के तो उसको बीज पके हुए बीज को अलग कर दीजिएगा। मैं इसको रफली चॉप कर लूँगी और एक मिक्सी जार के अंदर हम इसको डाल लेंगे, क्योंकि पनीर बनाने के लिए हमें घिया को पीसना है। तो मैं अभी ऐसे ही इसको पीस रही हूँ, इसमें कोई पानी की ज़रूरत नहीं है पीसने के लिए, क्योंकि घिया में अपना पानी होता है। तो अभी पीस कर ले लेते हैं घिया को। तो अभी आप देख सकते हैं घिया का पेस्ट बन गया है, बिल्कुल बारीक पेस्ट बना है, क्योंकि हमें एकदम स्मूथ पेस्ट चाहिए था पनीर बनाने के लिए। कोई पीस बाकी नहीं है इसके अंदर, इसीलिए अगर पके हुए बीज है तो अलग कर लीजिएगा। अब एक बर्तन में हम इस पेस्ट को डाल लेंगे। कई बार पके हुए बीज जो है पिस नहीं पाते हैं तो वो अलग दिखाई देते हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें एक कटोरी चावल का आटा डालेंगे। आप चावल का आटा अगर आपके पास नहीं है तो मैदा भी यूज कर सकते हैं, लेकिन बेसन यूज मत करिएगा। बेसन से क्या है, कोफ्ते जैसा टेक्सचर इसका आ जाएगा। तो अभी मैं इसमें मिठास के लिए आधा कटोरी मिल्क पाउडर डाल रही हूँ और एक चम्मच मैंने बड़ा वाला भर के दही लिया है, घर का बना हुआ दही है इसीलिए गाढ़ा है। तो इसको अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अभी आप देख सकते हैं कि ये अच्छे से मिक्स हो गया है। इसमें मैं खाने वाला सोडा डाल रही हूँ चुटकी भर, आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। और फिर से इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि कोई भी चावल के आटे की गुठली नहीं रहे या मिल्क जो हमने पाउडर डाला है उसकी भी कोई इसमें गुठली नहीं रहे। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। तो अब हमारा अच्छे से सब कुछ मिक्स हो गया है। तो अब एक प्लेट लेंगे, उसमें हम घी से ग्रीस कर लेंगे। अच्छे से ग्रीस कर लेना चारों तरफ से, किनारे से भी ग्रीस कर लेना। और जो पेस्ट हमने बनाया था ना, वो पेस्ट हम इसके अंदर डाल लेंगे। अब एक टिपिकल हाउसवाइफ की तरह इसे सारे को अच्छे से पोंछ कर ले लेंगे हम। अब इसे अच्छे से हम फैला लेंगे चारों तरफ, प्लेट के चारों तरफ फैला देंगे। इसे बिल्कुल एकदम फ्लैट कर देंगे चम्मच से। अब थोड़ा सा जैसे ऊपर से दरदरा सा रह जाता है ना, तो हम क्या करेंगे, स्पैचुला की हेल्प से इसको अच्छे से फ्लैट कर लेंगे। एक सिलिकॉन का स्पैचुला ले लेंगे और उससे ये अच्छे से फ्लैट हो जाएगा, बिल्कुल प्लेन हो जाएगा। अब जो इसके किनारे पे थोड़ा लगा रह गया है बैटर, उसको हम एक नैपकिन से सारे को साफ़ कर देंगे ताकि ये बिल्कुल क्लीन हो जाए। अब ये अच्छे से क्लीन हो गया है। अब हम कढ़ाई की तरफ चलते हैं।
तो अब एक कढ़ाई ले लेंगे और उसमें मैं दो गिलास पानी डाल रही हूँ गर्म करने के लिए। मैं कढ़ाई ले रही हूँ क्योंकि मेरे पास और बड़ा बर्तन नहीं था। आप चाहे तो अगर आपके पास भगोना बड़ा है तो आप वो भी ले सकते हैं। अब मैंने दो टमाटर और तीन प्याज लिए, इनको बीच में से कट कर लिया है और ती, तीन चार मैंने हरी मिर्च ली है। अब एक कटोरी ले लेंगे और उसको पानी के अंदर रख लेंगे। अब जो हमने टमाटर प्याज लिए हैं उनको हम कटोरी के चारों तरफ लगा देंगे ताकि कटोरी भी इससे रुक जाएगी और टमाटर प्याज भी हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे, पीसने में आसानी से पिस जाएंगे, कोई बड़ा पीस नहीं रहेगा पीसने में। जब हम कच्चा पीसते हैं तो थोड़े बड़े पीस रह जाते हैं कभी-कभी, लेकिन अब इस तरह हम अगर उनको उबाल कर लेंगे ना तो ये साथ-साथ पक भी जाएंगे और हमारा काम भी आसान हो जाएगा। अब प्लेट को इसके अंदर रख देते हैं और इसको एक बड़े बर्तन से ढक देते हैं। आपके पास प्लेट या कवर करने के लीड हो वो रख सकते हैं। मेरे पास ये प्लेट थी, मैं इसी से इसको ढक दूंगी। अब मिलते हैं पंद्रह बीस मिनट तक इसको पकने देते हैं। जैसे ढोकला बनाते हैं ना, सेम उसी जैसे ये बनेगा। तो इसको हम पंद्रह बीस मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब पंद्रह बीस मिनट बाद मैं आपको चेक कराती हूँ। इसको ढक्कन को हम हटा लेंगे, आराम से हटाइएगा क्योंकि भाप बहुत ज़्यादा रहती है, उससे क्या है हाथ भी जल जाता है। तो अभी इसको आसानी से हम निकाल लेंगे, वो पकड़ने वाली होती ना उससे निकालिएगा, वरना हाथ के ही लग जाता है गरम। अभी ये देख सकते हैं आप, प्याज और हमारे टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। इनको भी हम बाहर निकाल देंगे पानी से। अब हम जो पनीर का हमारा हमने बना कर लिया है उसको भी ठंडा होने देंगे और टमाटर और प्याज को भी हम खोल देंगे। ये गर्म है अभी तो हाथ थोड़ा सा जलने का ख़तरा है, तो ध्यान से ही करिएगा। <laughs> मेरे भी हाथ जल ही रहे हैं इससे, तो मैं आराम से इनको खोल के रख दूँगी और टमाटरों को भी छिलका हटा दूँगी और बीच में से कट करके इन्हें ठंडा होने के लिए रख देंगे, क्योंकि कई बार मिक्सी को गुस्सा आ जाता है गर्म पीसने पर, वो ढक्कन को सारे सामान को बाहर फेंक देती है। तो आप ठंडा करके ही लीजिएगा। तो मिलते हैं अभी ठंडा होने के बाद। तो एक मिक्सी जार ले लेंगे, उसमें अब सारा सामान को हम डाल लेंगे, टमाटर प्याज सारे ही और हरी मिर्च को भी डाल कर ले लेंगे। और इसमें मैं डालूँगी लहसुन, थोड़ा लहसुन ले रही हूँ और अदरक ले रही हूँ, ये भी इसमें डालकर साथ-साथ पीस लूँगी। देखिए काम कितना आसान हो गया ना, सभी सा, सारा काम आसानी से हो गया। अभी हम कढ़ाई में दो चम्मच मैं बड़े तेल ले रही हूँ और उसमें थोड़ा जीरा डालकर भून लूँगी।
और इसी के साथ में जो हमने पेस्ट बना कर लिया है टमाटर प्याज का, वो भी डाल लेंगे। बस जो हमें टाइम लगता है ना, वो बस हमारा जो पनीर है बनाया है हमने, उसी को ढोकले की तरह हमें भाप लगाना होता है तो बस उसी को टाइम लगता है उसी में बनने में। और आपको उसको देखने का तरीका ये होता है कि आप उसमें टूथपिक वगैरह डाल कर देख सकते हैं। जैसे हम ढोकले को चेक करते हैं ना कि कच्चा है क्या नहीं। अब मैं इसमें मसाले डाल कर ले लूँगी। कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ आधा चम्मच आधा चम्मच नॉर्मल लाल मिर्च और आधा चम्मच मैं नमक का ऐड कर रही हूँ, आधा चम्मच मैं हल्दी डाल रही हूँ और एक चम्मच भर के मैंने सूखा धनिया पाउडर डाला है। अब पनीर बना रहे हैं तो एक चम्मच भर के मैं पनीर मसाला भी डाल दूँगी। पनीर मसाला आप स्किप भी कर सकते हैं। सभी मसाले को अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। अब जब तक मसाले तेल नहीं छोड़ने लग जाते तब तक हम इसको पकाएँगे। मैं इसमें दो गिलास पानी का डाल रही हूँ क्योंकि पनीर हमारा थोड़ा ज़्यादा है तो हम दो गिलास पानी ही डालेंगे। आप उस हिसाब से डालिएगा कि आप जितना लिक्विड रखना चाहते हैं या थिक रखना चाहते हैं, उस हिसाब से आप पानी डालिएगा। अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूँगी मसालों के साथ में और थोड़ा पानी को हम पकने देंगे। तब तक हम पनीर को कट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने ईज़िली कट रहा है ठंडा होने के बाद। बिल्कुल आसानी से हम काट रहे हैं इसके पीस। तो अब सभी पीसों को हम काट कर ले लेंगे। अब मैं आपको एक पीस निकाल कर भी दिखाती हूँ। बिल्कुल पनीर की तरह ही बना हुआ है, एकदम पनीर की शेप में आया। शेप आप अपने हिसाब से जैसे काटना चाहते हैं उस हिसाब से काट सकते हैं। मैं सिंपल शेप में इसको काट रही हूँ। अभी आप देख सकते हैं कितनी आसानी से ये अलग हो गया है प्लेट से और बिल्कुल चिपचिपा नहीं है, हाथों पे भी नहीं चिपक रहा है और एकदम पनीर के जैसे मुलायम भी है। तो अब चलते हैं अपनी कढ़ाई की तरफ। हमारे ग्रेवी भी अच्छे से पक गई है। अब इसको हम एक बार को चला लेंगे। आप देख सकते हैं बिल्कुल गाढ़ी ग्रेवी बनी है हमारी। हमने इसमें काजू का पेस्ट या और कोई चीज़ ऐड नहीं की है, मसाले से ही ग्रेवी हमारी थिक हो गई है। अभी हम सारे पनीर के पीसेस ग्रेवी के अंदर डाल देंगे। अगर आप पनीर खा के बोर हो गए हैं तो एक बार ये वाली रेसिपी ट्राई करना, बहुत पसंद आएगी आपको। टेस्टी भी बहुत बनती है और पनीर के पीसेस भी सॉफ्ट अच्छे होते हैं और ये ग्रेवी में जाने के बाद घुलते नहीं हैं, वैसे ही रहते हैं जैसे पनीर रहता है वैसे ही सॉफ्ट रहते हैं, ना ही ये हार्ड होते हैं, बिल्कुल सॉफ्ट रहते हैं। और लौकी बच्चे खाते नहीं हैं तो उस उनको खिलाने का सबसे आसान तरीका यही है। हेल्दी भी रहेगा और वो आसानी से खा भी लेंगे, उनको पता भी नहीं चलेगा कि पनीर बना है या लौकी से हमने पनीर बनाया है। तो अभी आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ग्रेवी हमारी पक गई है।
और पनीर एकदम अच्छे से पक गया है और बहुत टेस्टी भी बना है। देखने से भी इतना अच्छा लग रहा है, कलर भी अच्छे लग रही है, इसकी रंगत भी, और वैसे भी सॉफ्ट भी है और इसकी ग्रेवी भी अच्छी थिक सी है। तो अभी बनकर पनीर हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। आपको बनाने की रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। अभी मैं इसमें थोड़ा सा धनिया डाल लूँगी। आप चाहे तो कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। मेरे पास इस टाइम कसूरी मेथी नहीं थी, इसीलिए मैं धनिया ही इसमें डाल रही हूँ। अब धनिया की खुशबू भी इसमें बहुत अच्छी लगती है। अब मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ। प्लेट में एक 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 पीस अलग है इसके और देखने में बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे हमने बिल्कुल मार्केट से पनीर लेकर आए हों। तो एकदम बहुत बढ़िया टेस्टी सब्ज़ी बनी है हमारी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करना। और अगर आपको मेरी यह नेक्स्ट रेसिपी चाहिए तो बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। अगर आप मेरे से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।